अखाला में आई है खबरों का सिलसिल आगे बढ़ाते हैं अभी लोग धरने पर मैठे हुए हैं जैपूर ही नहीं बलके दूसरे शहरों में भी गोगा मेडी के समर्थक सड़क पर उतर आए हैं और दोशियों पर कारवाई की मांग कर रहा हैं उदैपूर, कोटा, जैपूर, बुंदी, अलवा, अजमेर में भी कई सारे प्रदर्शन किये गए हैं अब वहीं गोगा मेडी की हत्या के बाद जैपूर में करनी सेना के समर्थक गुस्से में है जैपूर में करनी सेना के कारेकरता प्रदशन और विरोध मार्च निकाल रहे हैं उसी मार्च के साथ चल रहा है हमारे सयोगी भवानी सिंग और भीलवाडा में भी लगातार प्रतेशन जा रही है और वहां से हमारे साथ इस वक्त जुड़ रहे है राहूल कौशिक पहले भवानी के पास चलते हैं भवानी और राहूल आप दोनों इस वक्त अखाड़ा में हमारे साथ हैं मैं आनन्द बोड़ रहा हूँ भवानी महिपाल सिंग मकरान ने तो एंकाउंटर की मांग की है कि जिसने उन्हें मारा है उनका भी एंकाउंटर किया जाए और वहीं ल यह जो हत्या हुई है यह हत्या केवल पहली नहीं है राजस्तान के अंदर लगातार जो लोरेंज विस्नुई गेंग है ऐसी हत्याओं को अंजाम देती है एक साल पहले राजू ठेट हत्याकांड हुआ उसके बाद में यह है और करणी सेना का आरोफ है पिछली सरकार पर अ पूरे राजस्तान में इसी तरीके से प्रदेशन करें जैपुर के अंदर जो वॉल शीटी का है वहां पर लगातार प्रदेशन चल रहे हैं और जाहीर तोर पर प्रदेशन है यहां पर सुरक्षाबढादी गई है यहां कडी की गई है पीछे बैरिकेटिंग लगाई गई सुरुक्षा गोगा मेडी को सुरुक्षा जानबूज कर नहीं दीगी जी अच्छा भवानी मैं वापस आपके आउड लोटता हूँ भवानी आप मेरे साथ बने रही है राहूल कोशिक के पास चलते हैं भीलवाडा में राहूल वहां क्या मांग हो रही है कही न कहीं क्या कर दी गई टायर जलाए गए हैं यही नहीं जो ट्रेन थी उसको भी रोक दे गया बीच से पच्चेस मिलिट तक ट्रेन रुकी रही पूरी कलेक्टरी को पुलिस ने चावनी में तब्दील कर दिया भारी संख्या में लोग कलेक्टरी पहुचे धरना पदर्शन दिया पहल सब्सक्राइब लगबगबंध हैं और पूरे चती सी कौम में बहुत आक्रोस है और जब सब्सक्राइब पंजाब बाहर बाहर उन्हें पताया कि उन्हें पर हमला हो सकता है तो उस सरकार ने लिलें सी लापर वही अपना ही और कल आपने देखिए मैं धन्यावाद देना च यह लिए यह लापरवाई पुलीस की नजर आती है इसकी सी ले जाच होनी चीह से कम अम्हें रास्तान पुलीस पर इस्वास नहीं है इसकी सीविजाच होनी चीह और पूरा जो गैंग्स्टर का जो पूरा चेन मनीवी है लोरेंस जो भी नाम हा रहे है रोईद गोदरा लॉर्स वष्णुई की जो गैंग वो गोगामेडी को थ्रेट करें तो उनकी जान को खत्रा उंदुवाइती नहता को क्यों टार्गेट करेंगे वोई करनदे इनके कि बीच मारहे थे उनके काम के बीच गलत कामों के बीच मारहे थे अछय को पीघएति की तो जो काम करता है समाज के लिए उसके लिए टर्गेट कर रहे थे कहीं ले बीच में सुपर एक एकनी इसे बहुत सारे केस हैं जिनमें बहुत सारे समाज के निताओं को इसे अपने जान से हाथ दोना पड़ा था और यह सरकार की ले लिए ठतकालिन सरकार्व के सिट सब पे केस पर सरकार का जो डिलर रविया है इन्होंने कोई भी रिजल्ट नहीं दिया इसे पहले सुपधेव दादा ने अपनी सिक्रूरीटी की डिमांड के लिए भी ग्यापन दिया था और सरकारों के पास गहते पर सरकारे उसमें भी डिली रही उन्हें वो लोग शुरक्षा नहीं उनसे क्या उमीद है रायस्तान में जो भी मुख्यमंत्री बनेगा या बनेगी उनसे क्या उमीद है क्या मांग करेंगे अब नई सरकार बनने जारी है ना मुख्य मंत्री बनाने जारी है उनसे आपकी क्या उमीदे क्या मांग रहेगी पहली बात तो जब तक कि हमरे सुग्द दादा को न्याई नहीं मिलता जब तक नया मुख्य मंत्री ही गोश्णा नहीं की जाएगी और ना हम लोग करने देंग मैं यही कहना चाहते हूं कि वह उनका जो हत्यारों को सजा मिले जैसे जैसे घुछके सुगदेव गोगा मेडी को मारा वैसी इन हत्यारों को भी गुछके उनका एंकांटर किया जा रहूल बहुत भधनेवाद मैं वापस भवाणी के पास जाता हूं भवानी वहां पर भी कुछ लोग धरने पर बैठे हूं है क्या चल रहा है आपके पीछे फिर अचानक से भीड़ उमड़ आई है देखिए धरना प्रोडिशन लगातार यह जा रही है और आप देखिए कि यह लाठी क्यों ले रहे हैं यह क्यों लीए फुद्य बचाओ के लिए हैं पुरे बचाओ के लिए हैं पुरे बावानी शायड है आप पुलिस के पास देखो लगे लिए ले रखिए हम लाठी खाने के लिए बैठेंगे लाठी फरक होता है सर्फ लाठी ले रखिए और लाठी मारना में दोलने वारा अंदुला नचीज साल पहले पहले थे जब पहले उंद्र वसंतरा आई थी बीजेपी सरकार बढ़ी थी विरेंदर शिंग सबसे घर自 Town पर्साइं उसके बस में थी था कैशेष चलाया जाता है उन और यह तो फुल यह आपको लगता है किया स्रकार के लोरेंशुचले लोरेंशुचले का है सकनफरम सपोLSक्व पंजाब से पहले से नोटी सारा रहा था सरकार के पास क्यों नीदि यह सरकार ने आप मुझे बता हो जब राजस्तान फुलीस को तीन महें पहली बदा चल गया था कि सुक्देव सिंग्जी को मारने की प्लैंणिंग चल रही है तो क्यों नीदि सरकार ने आपको क्या लगता जान बुझ कर नहीं दी और कैसे के आप बताओ मुझे सुग्देव सिंग जी जी जे अशोग लोत की या सपिछली सरकारी मुझे कहलो जी से कोई मतलब नहीं मुझे यह बताओ कि हमारे भाई को मारा है क्यों मारा है कौन से प्यदारी ले रहा है अच्छा अच्छा उनसे पुछे इससे पहले कि वो उगर हो जाया उनसे पुछे कि न्याय कैसे होगा न्याय न्याय उन्हें कैसे चाहिए किस तरह से न्याय मिलेगा सुग्देव गुगामीडी की हत्या का न्याय कैसे होगा उनके लिए प्रदेशन की तस्वीरे बता रहा हूं आपको कि यहां पर लाठी डंडे लेकर भीड बढ़ती जा रही है अब देखिए कि तस्वीरें आनंद में आपको तस्वीरे बता रहा हूं कि यहां पर लाठी डंडे लेकर भीड काफी बढ़ती जा रही है प्रदेशन है वो उगर ह आगे निकल जाएगा हद से आगे निकल जाएगा ये देखने वाली बात ए क्योंकि करृणी सेना के प्रदेशन कारियों का है कि पुलीस को सात्फ वहाँ पहुंचे प्रदेशन कारियों को अलग कर सके हटा सके